नमस्ते गाइस, मैं स्वाति और मैंने नेटफ्लिक्स पे एक बहुत ही बेहतरीन मूवी देखी A Quiet Place. और ये अगर जिसको भी पोस्ट एपोकलिप्टिक वर्ल्ड की मूवीज़ या फिर मॉन्स्टर मूवीज़ देखनी पसंद है उसके लिए ये मूवी बिल्कुल बहुत अप्रोप्रिएट है, आप मिस नहीं कर सकते इस मूवी को। एंड साथ ही साथ ये एक फैमिली ड्रामा की भी मूवी है, फैमिली ही इसका सेंटर है और ये co written directed and starred by John Krasinski है और जो जिन्होंने इस मूवी में फादर का रोल प्ले किया है ली का, एंड इनकी वाइफ बनी है Emily Blunt, एवलिन का कैरेक्टर है और ये दोनों रियल लाइफ में भी कपल हैं। एंड uh, जो है इनकी केमिस्ट्री भी मूवी में देखने को मिलती है। एंड इनके तीन बच्चे होते हैं, जो सबसे फर्स्ट चाइल्ड होती है वो होती है girl child and she is deaf और वो रेगन उसका नाम होता है और वो रोल प्ले किया है सिमंड्स ने, जिसने स्टार स्ट्रक में अपना बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है। एंड uh, उसके बाद सेकंड मेल चाइल्ड है, uh, उसका नाम है नोआ, सॉरी वो नोआ ने प्ले किया है, उसका नाम है मार्कस। और थर्ड एक छोटू सा बच्चा है उसमें क्यूट सा। सो uh, इसी फैमिली के अराउंड ये uh, कहानी घूमती है और पो पोस्ट एपोकलिप्टिक जो सिचुएशन है किस तरीके से आई है, यहाँ पे कुछ मॉन्स्टर्स हैं। एक्चुअली इन्होंने फर्स्ट मूवी में कुछ एक्सप्लेन नहीं किया ज़्यादा कि ये सिचुएशन कैसे आई या बनी। सीधे एट्टी नाइन्थ डे से ये मूवी जो है एट्टी नाइन डे बीत चुके हैं और मूवी वहाँ से स्टार्ट होती है, तो बहुत सारा एक्सप्लेनेशन नहीं दिया है, आपको अपने आप जो है उस मूवी के साथ साथ चलना पड़ेगा। और फर्स्ट सीन से ही इस मूवी में एक टेंशन सी फील होने लगती है, एक बहुत सस्पेंस सा फील होने लगता है और कुछ ऐसी चीज़ होती है पहले ही कि ऐसा लगता है कि नहीं नहीं ये तो हो नहीं सकता है, ऐसे नहीं होगा, लेकिन वो एग्जैक्ट मैं स्पॉइलर नहीं दूंगी यहाँ पर, वो चीज़ हो जाती है। और फिर मुझे लगता है कि अगर ऐसे <laughs> मूवी के फर्स्ट टेन मिनट्स में ही दिखा देंगे तो फिर आगे मूवी और कितनी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होती जाएगी। बहुत ही इंटरेस्टिंग मूवी है। अच्छा, Horror Movie का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि उसका जो साउंड इफेक्ट्स होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। उसी के थ्रू अगर आप कभी आपने ध्यान दिया होगा, आपको डर लग रहा है Horror Movie तो आप उसकी वॉल्यूम लो कर देते हैं तो थोड़ा डर कम हो जाता है। बट इसकी स्पेशलिटी ये है इस Horror Movie की कि इसमें जो साउंड्स ही नहीं है, मुश्किल से दस बारह लाइनें डायलॉग हैं पूरी मूवी में और उनके कोई भी डायलॉग ना होते हुए भी मूवी इतनी अच्छे से हॉरिफाइंग है। इसमें जो मॉन्स्टर्स दिखाए हैं वो ये नहीं है कि बहुत दूर से दिखाए हों या बहुत अच्छे से उसका क्लोज़अप ना लिया हो। क्रिसिंस्की ने बहुत अच्छे से सारे claws and teeths and everything उस मॉन्स्टर के दिखाए हैं और मॉन्स्टर भी बहुत जो है मेमोरेबल रहेंगे, आपको याद रहेंगे कि हाँ ये इस मूवी के मॉन्स्टर्स थे। और बहुत ही अच्छे से तरीके से बनाई है। एंड इस मूवी में uh, किस तरीके से जो हम चीज़ uh, को फॉर ग्रांटेड लेते हैं, जैसे अगर आपको चोट लग गई तो आप तेज़ से आवाज़ निकाल देते हैं, या फिर जो है वो उसको यहाँ पे दिखाया है वो कितनी इम्पॉर्टेंट होती है। इसमें चोट लगती है लोगों को और उनको आवाज़ नहीं निकालनी है, क्योंकि ये जो मॉन्स्टर्स इसमें दिखाए गए हैं ये साउंड से अट्रैक्ट होते हैं और उन्हें कुछ दिखाई नहीं देता है, लेकिन वो साउंड से अट्रैक्ट होते हैं, साउंड को आइडेंटिफाई करके एग्जैक्टली उसी जगह पे आ जाते हैं। आप इसको बैट्स की तरह ले सकते हैं, समझ सकते हैं। और वही इन द एंड मूवी में उसका वीक पॉइंट भी इन मॉन्स्टर्स का निकलता है जब आप मूवी देखेंगे। और बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाई गई मूवी है। इसमें एक अगर एज अ पेरेंट मैं देखती हूँ तो जो पेरेंट्स के ऊपर इस तरीके की ज़िम्मेदारी होती है पूरे परिवार को इस समय बचाए रखने की, वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। वो टेंशन आपको फ़ील होगी। एंड साथ ही साथ इसमें जो एमिली हैं, वो एवलिन का कैरेक्टर है, वो प्रेग्नेंट है एंड उसकी डिलीवरी भी होनी है। तो किस तरीके से एक लेडी जो है इस सिचुएशन में बर्थ देना है उसको, और जहाँ पर बिल्कुल आवाज़ नहीं निकालनी है, तो आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगने वाली है ये मूवी। जैसे मैं हर मूवी में एक वेदांतिक पर्सपेक्टिव बताती हूँ कि कैसे आप उसको उस तरीके से देख सकते हैं, तो इस मूवी में एक sacrifice होता है। स्पॉइलर नहीं बताना है तो एक sacrifice करता है कोई इंसान इसमें, और आ, क्योंकि ये पोस्ट एपोकलिप्टिक है, यानी कि जब हम फिर से उसी तरीके से रहने लगे, जब पूरा ये जो इस समय व्यवस्था बनी हुई है सारी आ, वो जो है ख़त्म हो जाए और हम फिर से जंगल तरीके से रहने लगे, क्योंकि उस समय अब ये सारी चीज़ें इलेक्ट्रिसिटी एंड घर बना हुआ है, कुछ गाड़ियाँ हैं या कुछ जो इस समय की व्यवस्था है वो उतनी वैसी ना रह जाए और सब डिसरप्ट होके हमें फिर से नई उन्हीं चीज़ों से नई नई चीज़ें बनाकर अपना घर चलाना है। तो उसमें क्या होता है, प्राइमल फियर जो है उस पर फोकस किया गया और उस प्राइमल फियर में आ, क्योंकि पहले क्या होता था, जैसे जंगलों में रह रहे हैं तो आ, वो जो फियर होता था उसमें आ, आप जानवरों से इसको रिलेट कर जैसे करें कि जानवरों के ऊपर अगर कोई संकट आता है तो वो एक हद तक क्या करते हैं, वो बच्चों को अपने बचा नहीं सकते हैं, बस थोड़ी देर तक कोशिश करते हैं कि शेर अगर हिरन के बा, बात करते हैं तो हिरन जो है अपने बच्चे पर हमला थोड़ी देर तक उसको प्रोटेक्ट कर सकता है, लेकिन ये नहीं करता है कि जाके वो उसके लिए अपने आप को उस शेर के आगे कर दे और sacrifice कर दे। बट यहाँ पर वही डिफरेंस है, किस तरीके से वो जो फियर है उसको फेस करते हुए पेरेंट्स को किस तरीके से अपने बच्चों के लिए को के लिए खुद को sacrifice करना पड़ता है। तो।
ये चीज़ दिखाई गई है। एक आहुति जिस तरीके से यज्ञ होता है, आहुति होती है, उस वो वो आप एंगल देख सकते हैं और वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल करने वाली चीज़ है। एंड ऑल इन ऑल आपको फर्स्ट पार्ट बहुत ही अच्छा लगने वाला है, बहुत ही बेहतरीन मूवी है। देन बात करते हैं सेकंड पार्ट की, क्योंकि मैंने फर्स्ट पार्ट देख लिया था तो सेकंड पार्ट के लिए रुकना मेरे लिए पॉसिबल नहीं था। देन मैंने सेकंड पार्ट देखा और बहुत ही सरप्राइजिंगली जनरली होता क्या है, जो फर्स्ट पार्ट होता है वो बहुत इंटरेस्टिंग बनता है एंड सेकंड पार्ट की रेटिंग आईएमडीबी पे अगर देखें जन आप मूवीज़ की तो इतनी अच्छी नहीं होती है, एक्सेप्शंस होते हैं बट जनरली नहीं होती है जो आजकल बन रही हैं। बट ये मूवी की सेकेंड पार्ट भी बहुत ही बेहतरीन था। सेकेंड पार्ट में कुछ वो सेक्शन भी दिखाया गया है कि जब किस तरीके से ये लोग पहले रहते थे और क्या अटैक हुआ, बहुत बहुत छोटा सा दिखाया गया, बहुत एलैबोरेट करके नहीं दिखाया है। मे बी जो आगे सीक्वेंस बने उसमें दिखाएं। एंड उसी पेस में टेंशन क्रिएट करते हुए ये सेकंड मूवी भी चलती है और बहुत इसमें कुछ नए कैरेक्टर्स ऐड अप होते हैं। किलियन मर्फी आते हैं और उनका रोल बेहतरीन तरीके से उन्होंने किया है, जो भी उनको कैरेक्टर रोल प्ले करने के लिए दिया था। और फिर पता चलता है कि मॉन्स्टर्स के अलावा वही डेंजरस नहीं है, और भी चीज़ें हैं यहाँ पर जो डेंजरस हैं, जो ह्यूमन जो इन लोगों को हार्म कर सकते हैं। ओवरऑल सेम पेस पे चलती है मूवी, उतनी ही एक्साइटमेंट बनाए रखती है और कहीं कहीं पर तो ऐसा लगता है कि मॉन्स्टर्स तो अल, हो जाते हैं अलग, उनसे डर इतना नहीं लग रहा होता है, जो सिचुएशन क्रिएट करी गई होती है उससे उसमें इतना ज़्यादा सफोकेशन फील होने लगती है। बच्चों के साथ कुछ ऐसी चीज़ें हो रही होती हैं कि बहुत परेशान कर देंगी कि नहीं ये अब ये सीन एंड होना चाहिए, इसको ख़त्म होना चाहिए, ऐसा लगता है। तो सेकंड मूवी में भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से सारी चीज़ें दिखाई गई हैं। बट अगर बहुत ज़्यादा सोचने पर मैं इसका कुछ इन दोनों मूवीज़ में कुछ फ्लॉ निकालना चाहूँ तो वैसे तो मुझे बहुत ही अच्छी लगी। पूरा अगर आप उसमें देखते हैं, आप वीकेंड निकालिए, मुझे नहीं लगता कि आप एक मूवी देखेंगे तो सेकंड मूवी के लिए रुक पाएंगे, आपके पास टाइम होगा तो, लेकिन आप वीकेंड में इसको देखिए, आपका वीकेंड बिल्कुल बहुत ही अच्छा हो जाएगा। It's a must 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 watch movie and that's it, इतना ही कहना है। और हाँ, मैं आपको बता रही थी कि अगर इसमें फ़्लॉ निकालने की बात करती हूँ तो फ़्लॉ में बस इतना होता है कि क्या जब ये सिचुएशंस हो रही थी तो आर्मी क्या कर रही थी या गार्ड्स, नेशनल गार्ड्स जो होते हैं वो क्या कर रहे थे, या फिर ये बस ये नहीं क्लियर किया है, मे बी आगे मूवीज़ में क्लियर करें कि बस ये एक लिमिटेड एरिया में जो था ये हो रहा था या पूरी जगह पर हो रहा था, और अगर सारी जगहों पे हो रहा था तो इतने सारे मॉन्स्टर्स एक साथ कैसे आ गए। और कुछ एक पॉइंट्स इलेक्ट्रिसिटी के भी थे क्योंकि उसमें बिजली का यूज़ किया जा रहा था तो वो कैसे प्रोड्यूस हो रही थी, अगर डिबेटेबल है, मे बी वो कह सकते हैं सोलर पैनल्स यूज़ करे थे, तो ये सब चीज़ें कुछ एक चीज़ें हैं। और।
बस और तो कोई कमियां नहीं दिखती हैं और मुझे इतनी अच्छी मूवी में कमियां निकालनी भी नहीं क्योंकि ऐसी मूवीज़ रेयर बनती हैं और बहुत ही अच्छा काम किया गया है। जैसे कि मैंने आपको बताया इस पूरी मूवी में टेन टू ट्वेल्व लाइंस के ही डायलॉग्स हैं बस। आ, तो ये फैमिली क्या है आपस में बात करने के लिए साइन लैंग्वेज का यूज़ करती है और इसका बहुत अप्रोप्रिएट वो जो है एक्सप्लेनेशन दिया है कि जो बच्ची है आ, वो रेगन वो डेफ है एंड आपको बताएं कि जो ये रेगन है ये रियल लाइफ में भी डेफ हैं। तो जो है ये बच्ची को साइन लैंग्वेज आती है और इस बच्ची से बात करने के लिए पूरी फैमिली को भी साइन लैंग्वेज पता है। तो इसका बहुत अप्रोप्रिएटली डिसेबिलिटी का जो है यूज़ किया गया है कि किस तरीके से इस वर्ड में वो आपस में साइन लैंग्वेज के थ्रू बात करते हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग लगता है ये देखने में। एंड गाइज़ अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन प्लीज़ सब्सक्राइब करें। ये सारे वीडियोस बनाने में मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती है और बहुत ज़्यादा टाइम निकाल कर मैं मेहनत करके आप लोग के लिए ये वीडियोस बनाती हूँ। देन प्लीज़ शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आपको कोई भी मूवी पर रिव्यू चाहिए तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए। मैं उस मूवी अगर मेरे पास अवेलेबल होगी वो मूवी तो मैं आपको देख के उसका रिव्यू करूँगी। Okay, thank you.